हेलो बच्चों, स्वागत है आपके अपने पसंदीदा चैनल study IQ premium में। आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। आज हम देखने वाले हैं ट्वेंटी GK general knowledge के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण होने वाले हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ऐसे ही वीडियो रोज़ पाने के लिए। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन है, कौन सा जानवर अंडा और दूध दोनों देता है? राइट आंसर टिक करेंगे। ऑप्शन है चमगादड़, बी ऑप्शन है सांप, सी प्लेटिपस या बिच्छू। तो राइट आंसर देखेंगे, इसका राइट आंसर होगा प्लेटिपस। जो प्लेटिपस है ये अंडा और दूध दोनों ही देता है। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, वह कौन सा पक्षी है जो कंकड़ पत्थर भी खा लेता है? खा लेता है या पचा लेता है तो कौन सा है? ए शुतुरमुर्ग, बी बाज, सी नीलकंठ या कोयल। तो राइट आंसर टिक करेंगे। तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी बाज। जो बाज है ये कंकड़ पत्थर को भी खा जाता है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, भारत में आज़ादी के बाद पहली जनगणना कब हुई थी? ऑप्शन है 1955, 1951, 1959 या 1960। राइट आंसर टिक करेंगे। इसका राइट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन बी 1955, जो है पहली जनगणना हुई थी आज़ादी के बाद भारत में। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, राष्ट्र समुद्र विज्ञान संस्था कहाँ स्थित है? ऑप्शन दे रखे हैं Panaji, Gujarat, C option Dehradun, D Assam. Right answer tick करेंगे। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए पणजी। जो पणजी है राष्ट्र समुद्र विज्ञान संस्था यहाँ पे स्थित है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपद राष्ट्रपति पद हेतु उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन है ए चालीस वर्ष, बी पैंतीस वर्ष, सी अठारह वर्ष या डी बीस वर्ष। इसका राइट आंसर देखेंगे। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी पैंतीस वर्ष, जो है राष्ट्रपति पद हेतु एक उम्मीदवार की उम्र होनी चाहिए। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा कहाँ से प्राप्त हुआ था? जो कोहिनूर हीरा है ये कहाँ से प्राप्त किया गया था? ए गोलकुंडा की खान से, बी किम्बरले की खान से, सी प्रीमियर खान से या डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका राइट आंसर देखेंगे। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए गोलकुंडा की खान से, जो है कोहिनूर हीरा को प्राप्त किया गया था। तो आप ज़रूर ध्यान रखेंगे।
अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में उसके वजन का कितना प्रतिशत पानी होता है? ऑप्शन है अस्सी परसेंट, बी पचास परसेंट, सी सत्तर परसेंट या डी साठ परसेंट। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी सत्तर परसेंट, जो है मनुष्य के शरीर में अपने वजन का पानी होता है। ठीक है, अगर किसी में सौ किलो वजन है तो उसमें सत्तर किलो पानी पाया जाएगा शरीर में, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा से पृथ्वी की कौन सी जगह है जो कि स्पष्ट देखी जा सकती है? ए चीन की दीवार, B Taj Mahal, C Eiffel Tower या D Lal Qila. Right answer tick करेंगे। इसका राइट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन ए चीन की दीवार जो है ये चंद्रमा से भी पृथ्वी पर देखी जा सकती है, जरूर ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन, पत्तियों का रंग हरा क्यों होता है? ऑप्शन ए है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के कारण, बी क्लोरोफिल के कारण, सी कैरोटीनॉइड के कारण, डी वायु के कारण। इसका राइट आंसर देखेंगे। पत्तियों का हरा रंग जो होता है बच्चों क्लोरोफिल, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, क्लोरोफिल के कारण ये होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ स्थित है? तो ये एक जगह का नाम है सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी, तो आप बताएंगे ये कहाँ पे है? ए चांद पर, बी मंगल पर, सी सूर्य पर या डी प्लेटो पर। राइट आंसर टिक करेंगे। इसका राइट आंसर होगा जो सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी है ये आपका ए ऑप्शन चांद पर स्थित है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है हवाई जहाज की गति बताने वाले यंत्र का क्या नाम है? A tachometer, B barometer, C polargraph, D lactometer. Right answer tick करेंगे बच्चों। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए हैकोमीटर। जो हैकोमीटर है हवाई जहाज की गति को बताने या मापने का काम करता है। आगे देखेंगे। अगला है विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला नगर कौन सा है? A Moscow, A B Tokyo, C Delhi या कैलिफोर्निया। राइट आंसर टिक करेंगे। इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन टोक्यो। जो टोक्यो है विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला नगर है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है सबसे अधिक अपराध किस देश में होते हैं? A option America, B Japan में, सी भारत में या डी चीन में। राइट आंसर देखेंगे बच्चों। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अमेरिका। जो अमेरिका है इसमें सबसे अधिक अपराध देखे जाते हैं विश्व में, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है संसार की सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय का नाम बताइए। जो संसार का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय है उसका नाम बताएंगे। ए नालंदा विश्वविद्यालय, बी तक्षशिला विश्वविद्यालय, सी पामिया विश्वविद्यालय या डी विक्रमशिला विश्वविद्यालय। राइट आंसर टिक करेंगे बच्चों। इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन पामिया विश्वविद्यालय। ठीक है, अगर भारत के संदर्भ में पूछा जाए तो आप लगाएंगे सी बी ऑप्शन तक्षशिला विश्वविद्यालय और संसार के संदर्भ में पामिया विश्वविद्यालय, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? ए ऑप्शन 15 जनवरी को, बी 20 जून को, या सी 15 मार्च को, या डी पंद्रह पाँच जून को। तो राइट आंसर टिक करेंगे। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, जो 15 जनवरी है इस समय थल सेना दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है बच्चों, रोटी किस गैस के कारण फूलती है? ऑप्शन है ए हीलियम के कारण, बी आर्गन के कारण, सी कार्बन डाइऑक्साइड के कारण या डी ऑक्सीजन के कारण। राइट आंसर टिक करेंगे। इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, जो कार्बन डाइऑक्साइड है इस, इस इसके वजह से रोटी जो है आपकी फूलती है। ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, साल का सबसे छोटा दिन कौन सा होता है? ए ऑप्शन 22 दिसंबर, बी 1 जून, सी 25 जनवरी या 22 जुलाई। राइट आंसर टिक करेंगे बच्चों। इसका राइट आंसर होगा 22 दिसंबर। जो 22 दिसंबर है ये जो है आपका साल का सबसे छोटा दिन होता है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? ए भारत, बी चीन, सी जापान या D America. Right answer tick करेंगे। जो कागज का आविष्कार है बच्चों ये हुआ था आपका ऑप्शन बी चीन में, याद रखेंगे। आगे की तरफ चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? A Etna, B Pope, C Kilimanjaro, D Koh Sultan. Right answer tick करेंगे बच्चों। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए एटना। जो एटना है ये विश्व का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी है, याद रखेंगे। अगला है, फोर्थ स्टेट किसे कहा जाता है? ऑप्शन दे रखे हैं आपके सामने। ए समाचार पत्र को, बी पुस्तक को, सी पौधे के अध्ययन को, डी कोई नहीं। तो राइट आंसर टिक करेंगे। फोर्थ स्टेट के नाम से किसे जाना जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए समाचार पत्र। तो याद रखेंगे समाचार पत्र को फोर्थ स्टेट के नाम से जाना जाता है। तो यही थे आज के महत्वपूर्ण 20 क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं। तब तक के लिए आने वाले वीडियो तक जय हिंद, जय भारत।